नमस्कार दोस्तो मैं हूँ लेटन और आप सबको आपका अपने चनल एल टेकनिकल पे स्वागत है तो दोस्तो क्या हाल चाले आप सबका आई होग आप सभी लोग सही होंगे तो दोस्तो शायद आप लोगों को पता है कि मोटो जी थर्टिन जनवरी में इंट्रोड्यूस्ट किया गिया था और अभी कॉन्फर्म न्यूज आ चुका है कि मोटो जी थर्टिन इंडिया में भी लॉंच होने वाला है और डेट है 29th मार्च जी हा दोस्तो मार्च 29 को मोटो जी थर्टिन इंडिया में लॉंच हो जाएगा यह एक लोफ मिड रेंजर होने वाला है जिसमें आप लोगों को धमाकेदार फिचर्श देखने को मिलेगा So, चलिए मैं आप लोगों को बता देता हूँ, इसमें क्या-क्या features देखने को मिलेगा So, without wasting any more time, let's start the video पहले बात कर लेते हैं processor की तो इसमें processor MediaTek Helio G85 SoC देखने को मिलेगा इस processor से आप लोग decent gaming भी कर सकते हो क्योंकि ये एक gaming processor है इसी Moto G13 में Android 13 out of the box देखने को मिलेगा It will come in a single 4GB, 128GB configuration Display Moto G13 में 6.5 inch HD plus LCD display देखने को मिलेगा और battery 5000 mAh का देखने को मिलेगा Which is good और इस battery को charge करने के लिए 20W fast charging support दिया गया है और अगर camera की बात करूं तो इसमें triple camera का setup दिया गया है जिसमें primary camera है 50 megapixel joined by 2 megapixel depth and 2 megapixel macro unit and there is a 8 megapixel camera on the front for selfies बाकी additional features की बात करूं तो इसमें side mounted fingerprint, 3.5 mm headphone jack and stereo speaker with Dolby Atmos देखने को मिलता है दोस्तों एक lower mid range smartphone में stereo speaker with Dolby sound मिलना ये अपने आप में बहुत ही खास है साथ में इसमें IP52 rating and dedicated micro HD card slot भी देखने को मिलेगा इट also comes with an NFC chip on board दोस्तों एक mid range smartphone के हिसाब से इसमें जो जो features मिलेगा वो सच में बहुत ही बढ़िया है Moto G13 में दो color variant देखने को मिलेगा एक है matte charcoal और दूसरा है lavender blue तो दोस्तों अगर आप लोगों को मेरा ये छोटा सा information helpful लगा है तो वीडियो को like और share कर दीजिए और मेरे चैनल को subscribe करके साथ मुझे bell icon उस पर भी press करके all कर दीजिए और अगर आप लोग मुझे instagram पर follow करना चाहते हूं तो दोस्तों आज के लिए बस इतना ही मिलते है अगले वीडियो में तब तक के लिश्टे अट्यून एंड केप स्माइलिंग